क्या आपने भी कभी सुना है कि जब बारिस हो रही हो बिजलिया कड़क रही हो तो आपको बाहर जाकर या छट पर खड़े होकर फोन पर बात नहीं करनी चाहिए वरना आपके उपर बिजली गिर जाएगी अब आप मेंसे बहुत लोग कहेंगे अरे भाई सुना क्या मैंने देखा भी है वो आदमी बारिस के वक्त फोन पर बात कर रहा था और बिजली गिर गए जिससे उसका टाय टायम फिश हो गया अब इस बात में कितनी सच्चाई है आखिर क्या होता है जब हम बारिश में फोन पर बात करते हैं क्या रियालिटी में लाइटनिंग और मोबाईल फोन का कोई कनेक्शन भी है ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे और मैं आपको लाइटनिंग से सबसे पहले बात करते हैं लाइटनिंग और लाइटनिंग स्ट्राइक की मतलब आखिर क्यों गिरती है बिजली जब कोई क्लाउड बहुत बड़ा हो जाता है तो उसके टॉप सर्फिस का टेंप्रेचर बहुत कम हो जाता है और वहां के वाटर वेपर्स आइस बन जाते हैं और जब यह छोटे-छोटे आइस के टुपडे एक दूसरे से टकराते हैं तो अलेक्टरिकल चार्ज प्रोड्यूस होता है फिर जैसे जैसे चार्ज बढ़ता जाता है तो पॉजिटिव चार्ज क्लाउड के उपर जमा होने लगता है और नेगिटिव चार्ज क्लाउड के अंदर होता है पर क्लाउड के नीचे बहुत जादा अमाउट में नेगेटिव चार्ज होने के कारण ये ग्राउड पर अवलेबल पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट करता है और क्यूंकि बारिश होने के कारण एर में मॉश्चर होता है वो बड़े ही आसानी से ट्रैवल कर सकता है और इसे हम बिजली गिरना या लाइटनिंग स्ट्राइक भी कहते है तो अब आप बताए इन सारे प्रोसेस में मुबाइल फोन कहां आया आपने सुना होगा कि पेड के पास मेटलिक पोल के पास छट पर अगर आप हो तो लाइटनिंग का खत्रा बढ़ जाता है क्योंकि किसी भी हाई लेवल ग्राउन पर या खूले जगह पर बिजली गिरने का चांसेस ज़्यादा होते है अब आप किसी पेड के पास हो किसी टावर के पास हो किसी वाटर बोडी के पास हो या किसी भी खूले पर हो आप लाइटनिंग के वक्त अगर बाहर है तो खत्रा सेम ही होता है और मुबाइल फोन का आपके हाथ में होना या ना होना इससे कोई फर्क नहीं पड़ता हाँ अगर आप वायर्ड फोन में बात कर रहे हो तो आपको जादा खत्रा है अगर आपने कोई निउस भी फुल रहा होगा इसे पहले की वीडियो में मैंने बताया था कि कि आपको रात के अंधेरे में मुबाइल फोन यूस करना चाहिए आपने अगर वो वीडियो नहीं देखिए तो उपर आई बटन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा आप इस वीडियो को जरूर द अञीडा ब्रीकशन से आपको नहीं हुआ होगा इस वीडियो को कि आपको इस वीडियो को जल जाँ होगा सक्टी में थाल शूस झाल झाल झाल